Ayodhya के डेवलपमेंट के लिए लगातार काम जारी है और काफ़ी तेज़ी के साथ काम किए जा रहे हैं। आवास विभाग की तरफ से भी कई प्रोजेक्ट वहां पर लॉन्च किए गए हैं। हमारे साथ नितिन रमेश कोकरण जी हैं, अपर मुख्य सचिव आवास हैं। बात करते हैं उनसे। सर, बहुत सारी योजनाएं ला रहे हैं, सभी विभाग ला रहे हैं, आप लोगों ने क्या कुछ बेहतर वहां पर करने की कोशिश की, क्योंकि पूरी दुनिया की निगाहें इस वक्त Ayodhya में हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद Ayodhya के बारे में, आवास विभाग के बारे में आपको बताने के लिए। मुझे बड़ा हर्ष हो रहा है और बड़ा गर्व हो रहा है कि Ayodhya में काफ़ी काम जो कई साल से, कई दशकों से नहीं हो पाया था, उसको आवास विभाग ने किया है। जो Ayodhya का विकास का जो विजन डॉक्यूमेंट रहा, जिसमें माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री जी ने उस पर अप्रूवल दिया, उस पर जो क्रियान्वयन करने की जो जिम्मेदारी थी वो आवास विभाग को दी गई थी। और लगभग सारे बैठक जो Ayodhya के संबंध में माननीय मुख्यमंत्री जी ने किए, उसका सबका कोऑर्डिनेशन का काम जो है आवास विभाग ने किया। मुख्य जो हमारा जो काम था वो आवास विभाग का मास्टर प्लान था Ayodhya का, क्योंकि Ayodhya का मास्टर प्लान 98 के बाद बना ही नहीं था और अविकसित रूप से या अनियोजित विकास जो हो रहा था उसका एक बहुत बड़ा कारण था मास्टर प्लान का न होना। तो सबसे पहले जो Ayodhya का मास्टर प्लान था वो माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसको अप्रूवल दिया, जो जिसको हम कहेंगे पार्ट ए, मतलब जो पुराना जो एरिया था प्राधिकरण का उस पर किया गया। और फिर भविष्य की आवश्यकताओं को देखते हुए Ayodhya के सर्वांगीण विकास के लिए एडिशनल जो एरिया लिया गया, सीमा विस्तार किया गया Ayodhya का, उसका मास्टर प्लान लगभग लगभग हमारा अभी एक दो महीने में तैयार होने जा रहा है। उस पर भी कार्रवाई काफ़ी आगे बढ़ी है। जीआईएस बेस्ड मास्टर प्लान होने के नाते अब जो इश्यूज रहते थे कि भाई वहाँ पर कृषि की ज़मीन होगी या आवासीय होगी या कमर्शियल होगा या कोई और प्रकार का होगा सार्वजनिक सुविधाओं का, वो है या नहीं है, ये सब इश्यूज मास्टर प्लान के ज़रिए में एड्रेस किए गए। आ, सबसे बड़ा जो अभी प्रोजेक्ट आ रहा है आ, हमारे प्रदेश का, वो Ayodhya का नव्य Ayodhya प्रोजेक्ट है, जिसमें लगभग 1500 एकड़ का ज़मीन का आ, सरयू किनारे पर, आ, उस पर प्रोजेक्ट के लिए हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया है भारत सरकार का जो सिटी चैलेंज कंपटीशन है उसमें। और एक बहुत अच्छे जो आर्किटेक्ट जो अभी इस दुनिया में नहीं रहे, बालकृष्ण दोषी जी अहमदाबाद के, उन्होंने उस पर काम करके, ये संभवतः उनका आखिरी प्रोजेक्ट था, उन्होंने काफ़ी बड़े-बड़े कार्य किए हैं पूरे देश में और बहुत मनोयोग से उन्होंने इसका डिज़ाइनिंग कराया है नव्य Ayodhya सिटी का। और मैं समझता हूँ कि जब ये मूर्त रूप दे करके पूरे स्वरूप में अपने आएगा तो आधुनिक भारत का जो पारंपरिक जो हमारी शैली रही अर्बन प्लानिंग की, वो और आधुनिक भारत के आधुनिक प्रिंसिपल्स के साथ एक सम्मिश्रण का एक अद्वितीय उदाहरण होगा Ayodhya नव्य।
और वहाँ के लिए जो अभी जो मठ मंदिर आश्रम उनका रजिस्ट्रेशन हमने प्रारंभ कर लिया है। कई सारे स्टेट गवर्नमेंट्स ने भी अपनी इच्छाएँ दी है तो उनको भी रजिस्ट्रेशन उसमें प्रारंभ कर लिया है। और मैं समझता हूँ कि अगले साल दो साल में ये पूरा एक स्वरूप आपको दिखाई देगा।
सर, ये नव्य Ayodhya जो बनाने की बात कर रहे हैं आप, इसमें मास्टर प्लान आपने तैयार कर लिया है, सारी चीज़ें हो गई हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें रहेंगी वहाँ पर नव्य Ayodhya का जो ये पूरा तैयार किया है लेआउट आपने और जो रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं मठ का, मंदिरों का, क्या इनका जीर्णोद्धार आप ही लोग करने वाले हैं?
ये एक टोटल ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट है, माने जो एरिया लिया गया नव Ayodhya का, वहाँ पर कोई बहुत ऐसी आबादी नहीं है। शहर से लगा हुआ, मंदिर से लगा हुआ, लेकिन थोड़ी दूरी पर है। और सरयू नदी का जो किनारा है उससे हमने उसकी पूरी प्लानिंग एक ब्लू लेयर की की है कि कैसे जो सरयू नदी का तट और जो अंदर की जो आवश्यकताएं हैं पानी की, वो पूरा हम उसको कैसे केटर करें। एक उसमें पूरे लेआउट में ग्रीन लेयर लिया गया है जिससे कि कोई भी व्यक्ति वो आसानी से वहाँ पर नॉन मोटराइज ट्रांसपोर्ट माने अपना पैदल या साइकिल से वो आ जा सकेगा। और उसमें इंक्लूसिविटी रखा है कि हर वर्ग का आदमी वहाँ पर रहे, जो मतलब मध्यम से मध्यम वर्ग, गरीब से गरीब वर्ग और जो हाई क्लास के जो आप कहते हैं वो भी वर्ग वहाँ पर रहे, जिससे कि सर्वांगीण विकास उस क्षेत्र का हो। प्लानिंग प्रिंसिपल्स में ही इसको सारा इनकॉर्पोरेट किया गया है। और एक ये भी है कि जब ये हम विकसित करेंगे तो उसकी जो एरिया है वहाँ से हम मंदिर का शिखर का भी दर्शन कर सकेंगे। कहीं से भी आप खड़े होंगे, उसके प्रिंसिपल उस प्रकार से रखें कि सड़क पर आप खड़े होकर के Ayodhya जी के मंदिर, Ram Mandir की तरफ आप देखेंगे तो आपको शिखर का दर्शन भी हो। ये ये सब चीज़ें हमने उसको रखे हैं। और लगभग लगभग 40 से ऊपर मठ मंदिर जो हमारे पूरे भारत के रिप्रेजेंटेटिव है, पूरे भारत के जो मठ मंदिर है अभी तक उन्होंने अपना एलोकेशन लिया है। आधे डजन से ज़्यादा राज्य सरकारों ने अपना एलोकेशन लिया है। और मुझे उम्मीद है कि थोड़े ही जब और विकास हम करेंगे तभी हम उसको पब्लिक के लिए, ग्रुप हाउसिंग के लिए ओपन करेंगे। तो उससे एक फ़ायदा है कि चूँकि ये आवास विकास परिषद का है अपना, उसमें ज़मीन के कोई इश्यूज़ नहीं होंगे। लैंड एक्विजिशन कराने के बाद फिर विकसित करके डेवलप प्लॉट्स के आधार पर उसको दिया जा रहा है। तो एक प्रकार से विवाद रहित ज़मीन जो आज के तारीख में बहुत इम्पोर्टेंट है और जिसकी वजह से एक प्रीमियम वो कॉल करेगा वो उसको मिलेगा। ये भी आपको बता दें कि अभी हमने एक होटल का साइट ऑक्शन के लिए लगाया था, तो हम लोगों ने बड़े डर, डरते डरते अठासी हज़ार पर स्क्वायर मीटर का हमने प्राइस रखा। ऑक्शन होने के बाद लगभग ये गया एक लाख आठ हज़ार रुपये वर्ग मीटर। तो इतना डिमांड है और ये डिमांड इसलिए है कि विवाद रहित और क्लीन प्रॉपर्टी है, जिससे सीधे आवास विकास से वो लेकर के अपना काम कल से शुरू कर सकता है।
Ayodhya में सड़कें जो है वो चौड़ी हो गई हैं, ये देखा गया है कि सड़कें पूरी चौड़ी हो गई हैं, तो क्या अभी इस तरह का और भी प्लान है दूसरा जो सेकंड फेज में जो तैयार किए जाना है, क्योंकि गलियां हैं वहाँ की, जो अंदर की स्थितियां हैं, रोड तो बहुत अच्छे हो गए हैं लेकिन गलियां अभी जो है वो उतनी चौड़ी नहीं है, वहाँ पे अक्सर जाम लगता है। क्योंकि अभी मैं 22 दिन तकरीबन वहाँ पे रहा, 24 दिन, तो वहाँ पे देखा कि गलियों में बड़ी ज़्यादा दिक्कत है, जो मुख्य मार्गों से जो जोड़ती हैं सड़कें उनको, उसके लिए भी कोई प्लान तैयार कर रहे हैं?
मेन जो अभी हम लोग का था कि जब Ram Mandir का Pran Prathistha होकर लोगों के लिए सुलभ होगा दर्शन का, उस समय जो सड़क है मुख्य मार्ग वो ठीक कराने का उद्देश्य था और उसमें जो लटके हुए तार थे, जो यूटिलिटीज़ बेतरतीब थे, वो सब उसको ठीक कराया गया और उसका स्वरूप जो साइड का फसाड कंट्रोल के साथ साथ जो दिखा अभी आपके सामने, वो सभी देशवासियों ने, दुनिया ने देखा। अब है कि उसमें जो सेकंड फेज़ में बाकी के जो गलियां को तो मैं नहीं कहूँगा कि गलियों को चौड़ा करना, लेकिन और कोई कौन से मार्ग हैं उसको जो टेकअप कर सकते हैं उस पर अध्ययन किया जा सकता है। लेकिन जो मुख्य जो चीज़ें हैं कि अभी Ayodhya का चौरासी कोस का मार्ग, Ayodhya का जो रिंग रोड है उसका मार्ग, प्लस Ayodhya एंट्री पॉइंट्स पे भी टाउनशिप्स को विकसित करना, जिससे कि जो स्प्रेड हो Ayodhya के जो लोग आ रहे हैं वो पूरे चारों तरफ से जो आ रहे हैं उनको हर जगह पर कुछ ना कुछ सुविधा मिले, इस पर अभी फोकस है।
शुक्रिया बहुत बहुत। आपने सुना नितिन रमेश कोकरण जी को, बहुत सारी बातें उन्होंने बताई कि Ayodhya को डेवलप करने में आवास विभाग ने कितना योगदान दिया, कितनी मेहनत की और आगे डेवलप करने के लिए क्या प्लान है। अभी तैयारियां चल रही हैं, Ayodhya देखने में भव्य दिव्य नज़र आ रहा है, लेकिन अभी नव्य Ayodhya बनाने की तरफ कदम और भी बढ़ाए जाएंगे। कैमरामैन रोहित गुप्ता के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।